यह वीडियो सिर्फ जानकारी के लिए बनाई गई है। इस वीडियो को देखकर किसी भी दवाई को यूज़ ना करें और कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले अपने नज़दीकी सलाहकार या फिर डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं alprax 0.5 mg tablet के बारे में। इसके यूज़ के बारे में बात करेंगे, इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे, इसको आपको कैसे लेनी है, बिफोर मील लेनी है, आफ्टर मील लेनी है, मतलब कि आप इसे खाली पेट ले सकते हैं या खाने के साथ ले सकते हैं। और अगर आप इसे खाली पेट ले सकते हैं तो क्या साइड इफ़ेक्ट रहेंगे, अगर आप इसको खाने के साथ ले सकते हैं लेंगे तो आपकी क्या कॉम्प्लिकेशंस रहेंगी और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके एक्सट्रीम साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकते हैं और इसे आपको कब तक लेनी रहती है और किस चीज़ को ठीक करने के लिए ये दवाई यूज़ होती है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में बात करिए इस वीडियो में। तो अगर आप अल्प्राक्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर दें। तो सबसे पहले alprax 0.5 mg के बारे में जान लेते हैं। इसके अगर हम साल्ट नेम की बात करें तो alprazolam 0.5 mg भी बोलते हैं इसको। यह एक बेंजोडाइएज़ेपिन कैटेगरी की ड्रग्स है और ये साइकोटिक डिसऑर्डर और एंजाइटी रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए यूज़ होती है, या फिर आप इसे बोल सकते हैं यह मानसिक तनाव को ठीक करने के लिए यूज़ होती है। और यह दवाई आपको बिना डॉक्टर की पर्ची के या फिर अगर इसको मेडिकल टर्म में बोले तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिलती है। यह दवाई काम करती है ब्रेन की एक्टिविटी को अल्टर करके। जब आपके दिमाग की एक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होती है तो उसी को यह सप्रेस कर देती है या फिर बहुत ज़्यादा कम कर देती है, जिसकी वजह से आपका दिमाग शांत हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा रिलीफ महसूस होता है। और यह दवाई आपके नर्व्स को रिलैक्स करके आपको बहुत सारे पैनिक अटैक से बचाती है। यह एक नारकोटिक्स या फिर आप साइकोटिक ड्रग्स कह सकते हैं। इसको अगर आप ज़्यादा लंबे समय तक लेते हैं तो आपको इसकी आदत लग सकती है। तो इसको जब भी लें तो आप अपने डॉक्टर की ही एडवाइस पर ही लें और जितने दिन का आपका कोर्स चलाया गया है आप उसके लिमिटेड दिन तक के कोर्स तक ही लें। अगर आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है उसके बाद ना लें, और कंप्लीट होने से पहले अगर आपको आराम मिल जाता है फिर भी आप यह दवाई लेकर अपना कोर्स कंप्लीट करें। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो अपने नज़दीकी सलाहकार या फिर डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। इसके साइड इफ़ेक्ट डिजीनेस और स्लीपीनेस आता है, तो इस दवाई को खाकर कभी भी ड्राइव ना करें। होपफुली ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं कोई भी क्वेरी रहती है तो।